सभी को यीशु सहाय और हैप्पी Sabbath. आज का हमारा मिशन समाचार का जो शीर्षक है उसका नाम, उसका टाइटल है सत्य का पालन, सत्य का पालन। और आज का मिशन समाचार पश्चिम मध्य अफ्रीका डिवीज़न के घाना से आता है। और आज हम एक लड़के के बारे में हम सुनेंगे, उसका गवाही है और उसका नाम है ओबेद। ओबेद अपना परिवार के साथ था, अपने मम्मी डैडी, दादाजी उनके साथ रहता था। और जो ओबेद था उसका दादाजी का जो इच्छा था कि आ, ओबेद एक सेवन पश्चिमी अफ्रीका देश घाना के seven day Adventist high school में पढ़े, ये उसकी इच्छा थी इसका दादाजी का। लेकिन यहाँ जो ओबेद है उसका जो सौतेला पिता जो था वो ये नहीं चाहता था कि वो सेवेंथ डे एडवेंटिस्ट स्कूल में पढ़े। और कहा जाता है कि जो ओबेद के जो सौतेले जो पिता था वो संडे चर्च का एक पादरी थे। और यहाँ जो ओबेद का जो पिता है, सौतेला पिता, वो कहता है यदि मैं ओबेद को seventh day Adventist high school में पढ़ने का इजाज़त दे दूँगा तो एक दिन ये लड़का सेवेंथ डे एडवेंटिस्ट बन जाएगा, और जो मैं बिल्कुल नहीं चाहता हूँ। इसलिए ओबेद के जो डैडी थे उसको एक सरकारी बोर्डिंग स्कूल में उसका दाखिला करा देता है और वहाँ जा कर के वो वहाँ पर पढ़ पढ़ने लगता है। और वहाँ जब वो जो सरकारी बोर्डिंग स्कूल में रहते हुए वो बहुत कुछ एडवेंटिस्ट के बारे में सीखा और कहता है कि वो बोर्डिंग स्कूल में रहते हुए ओबेद हर संडे को, हर रविवार को वहाँ एक क्लासरूम में उनकी उपासना होती थी और वहाँ रेगुलर उस उपासना में वो शामिल और बच्चों के साथ शामिल होता था और पूरा विश्वासतापूर्वक वो क्या करता था, रविवार को वो उपासना में शामिल होता था और उपासना करता था।
लेकिन यहाँ कहता है कि जो ओबेद का जो आखिरी क्लास था, जो हाई स्कूल में पढ़ रहा था, अब वो वहाँ से ग्रेजुएट होना था उसको। उससे पहले उस आखिरी वर्ष में उससे जो नीचे के बच्चे थे, छोटे क्लास के जो बच्चे थे, एक महीना पहले उनको सबको घर भेज दिया गया, ताकि यह यहाँ जो ये जो जो ग्रेजुएटिंग क्लास जो था, तो वहाँ उन बच्चों की अच्छी तरह से पढ़ाई हो सके और वो अपना एग्ज़ाम लिख सके और वो अपने एग्ज़ाम को, एग्ज़ाम के लिए वो तैयारी कर सके। और इस रीति से एक महीना का समय उनको दिया गया। और जब एक महीना का समय वहाँ पर दिया गया और ओबेद वहाँ देखता है कि एक मने मतलब वो स्कूल में बोर्डिंग से बहुत सारे बच्चे जो नीचे क्लास में थे वो सब के सब अपने अपने घर चले गए थे। और बच्चे कम होने के कारण जो रविवार का जो आ, आ, सभा या चर्च होता था, अब वो बंद कर दी गई। और जब बंद कर दी गई तो अब वहाँ बोलता है कि एक रविवार बीत गया, दूसरा रविवार बीत गया, तीसरा रविवार बीत गया, पर कोई सभा नहीं हो पाई। तो एक सबत का दिन यहाँ देखते हैं कि ओबेद देखता है कि दो लड़के और एक लड़की, वो बड़ा अच्छी तरह से वो ड्रेसअप होते हैं, तैयारी होते हैं और वो निकल करके जा रहे हैं शनिवार का दिन। तो ओबेद पूछता है कि आप लोग कहाँ जा रहे हो? तो ये कहते हैं कि हम सेवेंथ डे एडवेंटिस्ट चर्च जा रहे हैं। तो उनको देख, जब उनको देखता है और वो लोग जब तैयार थे तो बोलते हैं कि क्या मैं भी जा सकता हूँ आप लोगों के साथ? तो फिर ओबेद को वो लड़के और लड़कियाँ बोलते हैं ठीक है चलो हमारे साथ, और वो उनके साथ सेवेंथ डे एडवेंटिस्ट चर्च चला जाता है। और जब वहाँ जाते हैं तो वहाँ जो सॉन्ग सर्विस होती है और सॉन्ग सर्विस होती है और वहाँ जो इंग्लिश गाने चर्च हिमनल से गाने गाए जाते थे और उनको जब सुनता है ओबेद को बहुत ही अच्छा लगता है और कहता है कि आ, बोलता है कि उन्होंने कभी सुर में गाया हुआ गाना कभी नहीं सुना था और उसको इतना अच्छा लगता है। और फिर लास्ट में ये गाने जो गाते गाते हैं और उस गानों को सुन करके उसका दिल छू जाता है। और लास्ट गाना जो चर्च हिमनल का गाना है जो six hundred and thirty two वो गाया गा, जा रहा था, अब उसको बहुत अच्छा लगता है। फिर कहता है कि जब वहाँ से वापस आ जाते हैं तो अगले सोमवार का दिन एक एडवेंटिस्ट लड़की जो उनके साथ गई थी, जिसका नाम है सेंड्रा, और उससे कहता है कि क्या तुम अपने गाने की किताब मुझे उधार दे सकते हो, मैं भी उन गानों को सीखना और गाना चाहता हूँ। और वो उसको दे देती है। और फिर सेंड्रा क्या करती है, उसके साथ उस चर्च हिमनल से उन गानों को उसके साथ गाती है और उसको सिखाती है। और इस तरह से अब उनका अंतिम परीक्षा के सप्ताह के दौरान दोनों उस सेंड्रा के साथ और ओबेद दोनों मिलकर बहुत गानों को गाए और ओबेद बहुत गानों को वो सीख जाता है। और फिर इन गानों को गाते हुए ओबेद की सेवेंथ डे एडवेंटिस्ट चर्च में उसको फिर से रुचि जगा दी और वो सेवेंथ डे एडवेंटिस्ट के बारे में और भी ज़्यादा वो जानना चाहता था। लेकिन फिर उसके मन में ये बात बात फिर से ख्याल आ जाती है कि जो उसका सौतेला पिता जो था वो वो कभी भी इस बात के लिए राज़ी नहीं थे। वो चाहता था कि वो चाहता था कि अगर मेरा बेटा सेवेंथ डे एडवेंटिस्ट स्कूल में जाएगा और वहाँ से वो सेवेंथ डे एडवेंटिस्ट बनकर लौटेगा, और इस बात को सोचकर वो फिर से शांत हो जाता है। लेकिन यहाँ पर देखते जब हाई स्कूल का एग्ज़ाम वो दे चुका और जब गर्मियों की छुट्टी में वो घर वापस आता है और छुट्टी में छुट्टी के समय वो अपनी माँ के साथ सड़क के किनारे कुछ तली हुई मछलियाँ और बंकू जो मकाई का दलिया है वो बेचने में उसकी सहायता करती है। और वहाँ पर रहते हुए वो अब किसी से सबत के बारे में और भी जानने की जो उस चर्चा करने की उसने हिम्मत नहीं जुटा पाई। लेकिन यहाँ कहता है कि वो सेवेंथ डे एडवेंटिस्ट चर्च वो फिर से जाना चाहता था और बहुत कुछ सीखना चाहता था। लेकिन वहाँ पर अपनी माँ के साथ जो सड़क के किनारे मछलियाँ और जो बंकू वो बिक्री करते करने में उसकी मदद कर रहा था, तो वहाँ देखता है कि हर बुधवार शाम को शाम को सात बजे से आठ बजे तक प्रार्थना सभा हो रही है और इसका वो पता लगाता है। अब सोचता है कि माँ से कैसा वो वहाँ जाने के लिए परमिशन ले। और फिर यहाँ किसी तरह से वो क्या करता है, अपनी माँ के पास बहाना बनाता है और कहता है कि अपनी मम्मी से कहता है कि मम्मी मुझे एक घंटे के लिए समय दो और मैं टॉयलेट जाना चाहता हूँ। और जब वहाँ जहाँ उसकी मम्मी के साथ वो सामान बेच रहे थे वहाँ से उनका घर काफ़ी दूर था। तो यहाँ पर एक नज़दीक में ही बोलते हैं कि एक सार्वजनिक शौचालय या टॉयलेट था और वहाँ पर वो सोच रहे कि मैं बहाना बना करके वहाँ जाऊँ। और ये जो जो सार्वजन सार्वजनिक जो शौचालय थी वो जो सेवेंथ डे एडवेंटिस्ट जो चर्च थी उसके निकट था और वहाँ अपनी मम्मी से छुट्टी लेकर के वो चला जाता है और उसकी मम्मी को पता नहीं कि ये गया कहाँ। और इस रीति से वो जब वहाँ गया, वो सात बजे से आठ बजे शाम को वो सेवेंथ डे एडवेंटिस्ट की जो सभाएँ होती है हर बुधवार शाम को, वो उसमें अटेंड उसने अटेंड किया। और वहाँ पर रह करके बोलता है कि दो महीने तक लगातार वहाँ उस सभा में वो गया और बोलता है कि उसने नए नए भजन सीखे, उसने बाइबल के बारे में ईश्वर बाइबल से ईश्वर के बारे में नई नई सच्चाइयाँ सीखी और वह जानता था कि उससे सत्य मिल गई है। अब दो महीना सीखने के बाद वो बहुत सारी चीज़ों को जाना और ये महसूस किया और इसने कहा कि मुझे अब सच्चाई मिल गई है। और जब उसने विश्वविद्यालय में प्रवेश किया, कॉलेज में प्रवेश किया, तो कहता है कि जैसा वहाँ पर वो गया तो वहाँ बहुत जल्दी वो कुछ एडवेंटिस्ट छात्रों को वो ढूंढना शुरू कर दिया। और फिर वहाँ पर उस, उसने कुछ सेवेंथ डे एडवेंटिस्ट छात्रों को वो पाता है और उनके आराधना में वो, आराधनालय में वो शामिल हो जाता है उनके साथ। और फिर वहाँ वहाँ रहते हुए फिर वो ओबेद क्या किया, वहाँ पर बपतिस्मा भी ले लेता है। और जब उसके जो दादाजी को ये बात मालूम हुआ कि मेरा मेरा पोता क्या किया, सेवेंथ डे एडवेंटिस्ट चर्च जाने लगा है और वहाँ रहते हुए परमेश्वर को उसने क्या किया है, ग्रहण कर लिया है, उसने बपतिस्मा ले लिया है, तो दादाजी बहुत ही खुश हुए। लेकिन यहाँ जो उसका जो सौतेला बाप था ये सुना और बहुत परेशान हो गया, बहुत परेशान हो गया। लेकिन अब क्या कर सकता है, अब लड़का ओबेद बड़ा हो गया है, जवान हो गया है, अपना आ, सोच अपना समझ वो खुद आ, ले सकता है। लेकिन अब उसके बातों में, उसके फैसले में उसका बाप भी उसको स्वीकार करने लगा है। और फिर कहता है कि आज ओबेद अकारा घना में दक्षिणी में दक्षिणी घना यूनियन कॉन्फ्रेंस के मुख्यालय में एक प्रशासनिक सहायक के रूप में काम करता है। एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट के रूप में वो वहाँ पर काम कर रहा है। और उसका कहना है कि सच्चाई का पालन करना बहुत ही महत्वपूर्ण है, भले ही माता-पिता या अन्य लोग आपको रोकने की कोशिश करें।
उसने कहा, जब आप सत्य को खोज लेते हैं और जानते हैं कि यह सत्य है तो आपको किसी भी चीज़ को आपको सत्य से दूर ले जाने की अनुमति नहीं देनी चाहिए। आज ये ओबेद अपना ये गवाही दे रहा है कि आज वो सेवेंथ डे एडवेंटिस्ट की जो सच्चाई थी उसको उसको उसने क्या किया, पा लिया और मुझे कोई भी उस सच्चाई को प्राप्त करने के लिए नहीं रोक सकता है, चाहे मेरे माँ बाप हो चाहे दूसरे लोग हो, मुझे रोक नहीं सकते हैं। और कहता है कि आपको जो सत्य है उसका पालन करना चाहिए और परमेश्वर के नियत समय पर परमेश्वर आपको चर्च में उपासना करने की अनुमति देंगे। तो ये था आज ओबेद का गवाही, किस रीति से वो एक रविवार पालन करने वाला लड़का था, उसका परिवार था, लेकिन वो सच्चाई को पाता है और एडवेंटिस्ट वो बन जाता है। कहता और कहता है इस त्रिमास के आपके तेरहवें साबत दान के एक हिस्से से घाना में सेवेंथ डे एडवेंटिस्ट एडवेंटिस्ट शिक्षा का विस्तार करने में मदद मिलेगी। या धनराशि नर्सिंग और मिडवाइफरी ट्रेनिंग कॉलेज में नई कक्षाओं और छात्रावासों के निर्माण में खर्च की जाएगी, जो 2015 में 22 छात्रों के साथ खुला था और अब इसमें 770 छात्र हैं। यह एक वास्तविक मिशन स्कूल है जहां केवल 30 प्रतिशत छात्र एडवेंटिस्ट हैं। 30 दिसंबर को या 30 दिसंबर को एक उदार तेरहवें सबत दान देने के देने पर विचार करने के लिए आप सबों को धन्यवाद। Thank you.